दोस्तों, मैंने लास्ट वीडियो में आपको समझाया था कि किस तरीके से शेयर मार्केट में काम होता है, कैसे कंपनी शेयर मार्केट में काम करती है और क्या उनका कैपिटल लाइक जुटाने का जो तरीका है वो शेयर मार्केट सबसे बेस्ट काउंट होता है और गवर्नमेंट भी इस चीज़ को सपोर्ट करती है। रीज़न है उसके पीछे। तो आज एक बार हम उनको समझेंगे और उस चीज़ के साथ में ये चीज़ समझेंगे कि शेयर मार्केट पे नज़र रखते हुए हम किस तरीके से यूएसडी आईएनआर, जो कि इंडिया में करेंसी ट्रेडिंग कही जाती है, Forex trading बोलते हैं, इसके अंदर काम कर सकते हैं और यहाँ से प्रॉफिट उठा सकते हैं इधर। क्यों, वो समझाता हूँ कैसे। देखो, नॉर्मली होता क्या है, मान लीजिए कोई भी काम करना है किसी को, तो काम करने के लिए उसके पास में पैसा होना ही चाहिए, कॉमन सी बात है। अब कोई कंपनी है, किसी ने कंपनी स्टार्ट की थी लाइक बहुत ही छोटे पैमाने पर, आज वो ग्रो कर चुकी है और ग्रो करते करते वो इतनी ज़्यादा ग्रो कर चुकी है कि उसको लगता है कि भाई मुझको एक्स्ट्रा अमाउंट चाहिए होगी अगर मैं इसको और भी ज़्यादा स्केलेबल मॉडल पे लाइक इंप्लीमेंट करना चाहता हूँ। तो उस कंडीशन में वो क्या करेगा, वो कहाँ कहाँ जा सकता है, आप खुद बुद्धि लगाइए। नॉर्मली पहली कंडीशन बनेगी कि भाई उसको कोई बैंक की तरफ से लोन मिल जाए। अब सोचो उस बेचारे के पास में जो था उसने तो पूरा का पूरा अपनी कंपनी में लगा दिया, अब उसके पास में कुछ होगा उसी बेस पे तो उसको लोन दिया जाएगा और कंपनी गिरवी रखी जा सकती है। अगर बात की जाए बैंक से लोन लिया जाएगा तो बहुत ही ज़्यादा रिस्की काम हो जाएगा। दूसरी कंडीशन काउंट हो जाती है कि गवर्नमेंट उसको सपोर्ट करे। अब गवर्नमेंट कितनों को सपोर्ट करे, कॉमन सी बात है, गवर्नमेंट खुद कह सकते हो इन बिजनेस मॉडल्स के थ्रू ही चलती है। कैसे ये लोग टैक्स पे करेंगे, वो टैक्स घूमकर वापस हमारे ही सामने आता है, जो गवर्नमेंट डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसीज में यूज करती है। थर्ड कंडीशन वो क्या यूज करते हैं, थर्ड कंडीशन यूज करते हैं कि वो हम शेयर मार्केट के अंदर एंटर करेंगे। शेयर मार्केट में एंटर करने के लिए कुछ बेसिक शर्तें होती हैं जिनको कौन रेगुलेट करता है, जो करता है सेबी। सेबी चेक करता है कि भाई सब कुछ सही है, तो वो क्या करता है, शेयर मार्केट में आने के लिए इस कंपनी के मालिक को बोलता है ठीक है भाई आप तैयारी करो अपने आईपीओ की। अब आईपीओ की बात करें, जैसे ही आईपीओ आता है तो हम जैसे लोग लाइक आम आदमी जो होते हैं, आपको बता देना चाहता हूँ आम आदमी आईपीओ के अंदर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रखता है, पता नहीं क्यों। रीज़न पता है क्या हो सकता है, या तो हो सकता है पेड प्रमोशन, कॉमन सी बात है। मैं खुद बताना चाहूँगा मेरे चैनल के ऊपर काफ़ी टाइम ऐसा हुआ है, मैंने अपना मेल चेक किया है, नॉर्मली मैं मेल चेक नहीं करता हूँ काफ़ी टाइम, मेल चेक किया तो पता लगा कि काफ़ी सारी कंपनी होती है एक्स वाई जेड कंपनी के, भाई ये कंपनी है, इसके बारे में ये अच्छी अच्छी बातें हैं, ये सबको बतानी है, मतलब इस चीज़ के भी पैसे मिलते हैं, आपको पता होना चाहिए। तो ये पेड प्रमोशन सोचो बड़े पैमाने पर जब किया जाता है, लाइक टीवी चैनल्स के ऊपर, फिल्म स्टार्स के द्वारा, या फिर उन लोगों के द्वारा जिनको आप पसंद करते हो, आपके क्षेत्र के हो सकते हैं, आपके स्टेट के हो सकते हैं, तो कॉमन सी बात है आप उन पर विश्वास करोगे और उस पर्टिकुलर कंपनी के अंदर अपना पैसा डालना चालू कर दोगे, तो उससे क्या होगा, उस कंपनी को फायदा होगा। प्लस ये मॉनिटर करना कि कंपनी जेन्युइन तरीके से काम कर रही है, किसका काम हो गया, सेबी का। अब ये तो एक इकोसिस्टम हो गया जो काम करता है, ठीक है, जो शेयर मार्केट को चलाता है। अब बात आ जाती है अगर हम शेयर मार्केट से पैसा कमा रहे हैं तो हमें कैसे प्रॉफिट मिल सकता है, सोचने की बात आ जाती है। देखो अगर शेयर मार्केट की बात करें तो इसी के कारण हमारे देश की इकोनॉमी जो है वो कंटिन्यू चल रही है। ये बात ध्यान रखना, किसी भी देश की इकोनॉमी को अगर आइडेंटिफाई करना है कि वो बेस्ट है या नहीं है, तो उस देश के शेयर मार्केट की जो कंपनीज हैं उनमें जो लिस्टेड हैं उनकी कंडीशन को आप चेक कर सकते हो। अब शेयर मार्केट में ऐसा रहता है कि शेयर मार्केट जब भी ग्रो करेगी तो होने वाला क्या है, ये कहा जाता है कि देश ग्रो कर रहा है। अब इकोनॉमी अगर किसी देश की ग्रो कर रही है तो कॉमन सी बात है उस देश की जो करेंसी होगी, जैसे कि हमारे यहाँ पे क्या है आईएनआर, तो कॉमन सा कॉन्सेप्ट आता है कि अगर शेयर मार्केट ग्रो करेगा, शेयर मार्केट ग्रो कब करने वाला है, ये भी कुछ कंडीशंस आपको पता होनी चाहिए। पहली चीज़ आ जाती है, हम लोग जो भी सामान खरीदते हैं, मान लीजिए हम इंपोर्ट करते हैं कोई भी प्रोडक्ट हो, लाइक हमारे लाइक मान लीजिए फ़ोन होंगे, लाइक हमारी वॉचेस, हमारे लैपटॉप हो गए, लाइक पेट्रोल, डीजल एंड ऐसे ऐसे प्रोडक्ट जो कि हमारे पास है ही नहीं तो हमें बाहर से मंगाने पड़ते हैं। इसी तरीके से हम कितनी चीज़ों को एक्सपोर्ट करते हैं, यहाँ से कितनी चीज़ें बाहर जाती हैं दूसरी देशों के अंदर, जहाँ से सेम इंप्लीमेंट होता है। अब अगर हमारा इम्पोर्ट ज़्यादा होगा और एक्सपोर्ट कम होगा, देन डेफिनेटली हमारी करेंसी के ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा। अगर हमारा एक्सपोर्ट ज़्यादा होगा, मान लो हम सामान बेचते हैं, पूरी दुनिया को हम सामान बेचते हैं, ऐसे प्रोडक्ट बनाते हैं जो दुनिया में कोई देता ही नहीं है, तो उस कंडीशन में क्या होने वाला है, हमारे पास में बहुत सारा विदेशी मुद्रा जिसको बोलते हैं फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व जो होता है वो हमारे पास इकट्ठा हो जाता है, जिसके कारण वो देश की इकोनॉमी भी ग्रो करती है और इकोनॉमी के साथ साथ शेयर मार्केट भी ग्रो करेगी। क्यों करेगी भाई, सोचने की बात है। अगर प्रोडक्ट इंडिया से बाहर जा रहा है तो प्रोडक्ट बना कौन रहा है मेरे भाई, बनाएगा तो कोई ना कोई कंपनी से ही ना। अगर कंपनी नहीं बना रही है तो कौन बना रहा है, गवर्नमेंट तो इतना बड़ा काम नहीं कर सकती है। तो उस कंडीशन में जब वो पैसा इंडिया में घूम कर आता है तो बड़ी बड़ी कंपनीज के अंदर पैसा ग्रो होता है, और ग्रो होने पर यहाँ पर इंडिया में क्या होने वाला है, लाइक जॉब्स मिलेंगी, डेवलपमेंट्स होंगे, उसी तरीके से टैक्सेशन होगा, तो कॉमन सी बात है देश की इकोनॉमी में साथ में जाते जाते गवर्नमेंट को टैक्स मिलेगा, तो वहाँ पे वो अपना काम कर पाएंगे। तो आपको ये चीज़ समझनी है, इनके बीच में रिलेशन बड़ा सिंपल सा है। अगर हम शेयर मार्केट के इंडेक्स को देखें, हमारा इंडेक्स जो है जैसे निफ्टी इंडेक्स हो गया या बैंक निफ्टी इंडेक्स हो गया, इन दोनों इंडेक्स की अगर मैं बात करूं तो अगर ये दोनों के दोनों अप साइड पे मूवमेंट कर रहे हैं तो ये बात ध्यान रखो कि हमारा देश मजबूत हो रहा है। तो मजबूत हो रहा है तो हम डॉलर के मुकाबले देखें, जैसे यूएसडी एनआर की बात की जाए तो डॉलर के मुकाबले अगर यूएसडी एनआर अभी 83 है, कल को ये 82 हो जाता है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि हमको डॉलर के मुकाबले कम पैसा चुकाना पड़ रहा है। तो उस कंडीशन में हमारे देश की जो कह सकते हो करेंसी है वो मजबूत हुई है। और अगर बेसिकली उल्टा हो जाता है, प्राइस 83 से 84 हो जाता है, इसका मतलब है कि डॉलर मजबूत हुआ है और आईएनआर कमज़ोर हो गया है। अब ये दोनों में से देखो ऐसा हो सकता है, आप देखोगे कि आईएनआर की ना तो कोई न्यूज़ है, ना कोई न्यूज़ आई है, ना ही कोई पॉलिसीज चेंज हुई है। जो आईएनआर की पॉलिसी बनाता है वो कौन बनाता है, वो बनाता है आरबीआई, इसी तरीके से जो फॉरेन लाइक कह सकते हो यूएसडी की बात करें, यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो बनाया जाता है फेडरल रिजर्व के द्वारा बनाया जाता है, जो कि इसको मैनेज करता है। जो भी प्रॉब्लम्स होती हैं, जो भी चीज़ें डिसीजन ली जाते हैं, जैसे आरबीआई आईएनआर के लिए लेता है, सेम वहाँ पे ये चीज़ें होती हैं। तो यहाँ पर भी कोई न्यूज़ आती है तो पॉजिटिव एंड नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है। अब ध्यान देने की बात है, मैंने आपको कई बार बताया भी है कि भाई हमारे देश की इकोनॉमी तो ग्रो कर रही है, बहुत अच्छी बात है, तालियाँ, बट यहाँ पर एक प्रॉब्लम और भी तो आ जाती है ना। प्रॉब्लम ये आ जाती है कि जो सामने वाले के साथ हम टक्कर ले रहे हैं ना, वो और भी ज़्यादा तेज़ी से ग्रो कर रहा है। क्यों ग्रो कर रहा है? कॉमन सी बात है, क्योंकि ये इंटरनेशनल करेंसी है, कॉमन सी चीज़ आ जाती है, हर देश इसको एक्सेप्ट करने के लिए रेडी हो जाता है। प्लस जो फेडरल रिजर्व है, ये अपने देश की करेंसी को करेंसी ना मानते हुए एक तरह से वेपन मानती है। किसी भी देश की करेंसी इतनी ज़्यादा मजबूत तब हो जाती है जब उस पर बहुत ज़्यादा फोकस किया जाता है। आप समझ सकते हो, इतना ज़्यादा फोकस किया जाता है कि कॉमन सी चीज़ है, आप देखोगे जियो पॉलिटिकल लाइक इवेंट्स जो होते हैं ना, वो भी इस पर बहुत ज़्यादा इंपैक्ट डालते हैं। तो यहाँ पर आप ध्यान दोगे कि आईएनआर के अंदर अगर काम किया जाए, आईएनआर के ऊपर कुछ चीज़ें ही मैटर करती है, जैसे कि देश की इकोनॉमी ग्रो कर रही है, नहीं कर रही है, वगैरह वगैरह, क्योंकि हमारे यहाँ पे ऐसी चीज़ें हैं। वहाँ की बात की जाए तो वहाँ पर ये इंटरनेशनल पेयर है और इंटरनेशनल पेयर के अंदर इंटरनेशनल लेवल पे इन्वेस्टमेंट की जाती है। किसी देश के साथ में मान लीजिए दो देशों का युद्ध हो जाता है, तो उस कंडीशन में जो भी देश होंगे उनके अंदर जो बड़ी पार्टी होंगी वो क्या करेंगे, अपने पैसे को कॉमन सी बात है वो हेज कर देंगे। हेज कहाँ पे करते हैं? Forex के अंदर, ताकि अगर कोई भी मूवमेंट होती है तो उनका पैसा जो है सेफ एंड सिक्योर बना रहे, क्योंकि वो अपने देश को जानते हैं। और कॉमन सी बात है, अपने देश की करेंसी जब भी किसी देश की युद्ध होता है, आप देख, देखोगे रशिया यूक्रेन को देख सकते हो, तो युद्ध होगा तो कॉमन सी बात है वहां पर क्या होने वाला है, उन दोनों देशों की करेंसी गिरना चालू होगी। तो उस कंडीशन में वहाँ के जो लोग हैं वो कहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे, वो कुछ ऐसी करेंसी या फिर ऐसी जगह पे इन्वेस्ट करेंगे जिसकी वैल्यू कभी भी कम ना हो, और कम हो भी तो उनके देश की करेंसी से ज़्यादा ना गिरे। तो ये चीज़ काउंट हो जाती है। अब निफ्टी बैंक निफ्टी के बीच में हमने देखा है रिलेशन क्या होता है, दोनों के दोनों ना साथ साथ चलते हैं। अगर निफ्टी ग्रो कर रहा है तो कॉमन सी बात है भाई हमारा बैंक निफ्टी भी ग्रो करेगा, यही सिंपल फंडामेंटल होता है। बट ध्यान देने की बात आ जाती है, जब ये ऊपर जाते हैं तो हमारा देश की जो लाइक यूएसडी आईएनआर की बात करें उसको नीचे की तरफ आना चाहिए। अभी दो दिन पहले यूएसडी आईएनआर ने डाउनफॉल मूवमेंट दिखाई, ठीक है, आराम से चल रहा था, नीचे आ गया, नीचे आने पर वो 83 के सपोर्ट जोन पर आकर रुक गया। अब ध्यान देने वाली बात है, जब ये नीचे की तरफ आया तो हुआ क्या, यहाँ पर हुआ ये कि हमारे देश की जो इकोनॉमी है वो ग्रो की, ठीक। निफ्टी बैंक निफ्टी का जो चार्ट है आप देखोगे तो वहाँ पे एक अच्छी खासी बड़ी मूवमेंट देखने के लिए मिली है। इसी वजह से हमारे यहाँ पे कह सकते हो डॉलर के अंदर जो गिरावट हुई उसके कारण हमारा जो आईएनआर है ना, डॉलर के कारण हमारा जो आईएनआर है वो ऑटोमेटिकली मजबूत हो गया, जबकि हमने कुछ खास किया नहीं ऐसा कि हम मजबूत हो जाएं। तो कॉमन सी चीज़ है, आप खुद सोच सकते हो कि आपके सामने एक इंसान खड़ा हुआ और आप हो, ठीक, सामने वाला ही खुद ब खुद अपने आप को बर्बाद कर दे तो आप तो खुद ब खुद जीत जाओगे ना। वही चीज़ यहाँ पे हुई है आईएनआर के साथ में। अगर डॉलर की बात की जाए, डॉलर के मूवमेंट आने के कारण ये सारी चीज़ें काउंट होती है। अब बात आ जाती है नेक्स्ट स्टेप की कि आप इससे फ़ायदा कैसे उठा सकते हो। देखो फ़ायदा ऐसे उठा सकते हो, अगर आप निफ्टी बैंक निफ्टी में काम करते हो, ठीक, निफ्टी बैंक निफ्टी में काम कर रहे हो तो आपको ये चीज़ समझनी है कि हम डॉलर के साथ में कैसा रिलेशन रखें, डॉलर के साथ में और आईएनआर के साथ में। कभी भी अगर ऐसा होता है कि मान लीजिए मार्केट ऊपर की तरफ जा रही है, ये भी ऊपर की तरफ जा रही है और यूएसडी आईएनआर भी ऊपर की तरफ मूवमेंट करने लगे, तो हमेशा याद रखिएगा कि यूएसडी आईएनआर ही सही निकलता है, क्योंकि यूएसडी आईएनआर के अंदर ना तो कोई इसको मैनिपुलेट कर सकता, ना ही इसको कोई मूवमेंट करा सकता। क्यों? ये जो करेंसी है ना, ये हमारे देश का पैसा ही है, जो हम सबके लोगों के अकाउंट में बैंक में रखा हुआ है ना, बैंक के पैसे की वैल्यू डेली चेंज होती है। वो चेंज इतनी कम होती है कि हमको महसूस नहीं होता, बट चेंजेस होते हैं। उन चेंजेस को देखते हुए ही ये सारी चीज़ें आपको कवर करनी होती है। काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं, एस जी एक्स निफ्टी चेक करते हैं, ये चीज़ें चेक करते हैं। मैं आपको बोलना चाहूँगा उनसे बेटर पता है क्या रहने वाला है। आप सुबह सुबह मॉर्निंग में अगर आप निफ्टी बैंक निफ्टी में काम करते हो, ऑप्शंस के अंदर काम करते हो, तो आप क्या कर सकते हो, मॉर्निंग में लाइक अप्रॉक्स एट थर्टी के आसपास आप क्या करो, ट्रेडिंग व्यू ओपन करो। ट्रेडिंग व्यू ओपन होने के बाद में आप वहाँ पे सर्च करो यूएसडी आईएनआर। सर्च करने के बाद में आप क्या करोगे, शाम के समय चेक करोगे, शाम के समय लाइक आपका जो भी ब्रोकर होगा, जैसे मान लीजिए मेरा ज़ीरोधा है, तो शाम के समय 4:55 पीएम क्या प्राइस, क्या वहाँ पे प्राइस बंद हुआ था, ठीक है। और चेक करो कि मॉर्निंग में जब मार्केट खुलेगी लाइक 8:55 प्राइस की मूवमेंट क्या हुई है, क्या जहां पर कल था उससे गैप डाउन खुलने के चांस हैं या गैप अप खुलने के चांस हैं। अगर मान लीजिए यहाँ पे गैप अप खुलने के चांस है कि मार्केट खुलेगी गैप अप, और मार्केट खुल गई सुबह 9 बजे, ये कौन सी मार्केट की बात कर रहा हूं मैं, करेंसी मार्केट की। आपको पता लग गया कि गैप अप खुली है, उस कंडीशन में आप ये डिसाइड कर सकते हो कि ये गैप अप खुला है, इसका मतलब क्या होने वाला है, हमारा जो निफ्टी और बैंक निफ्टी है जो कब खुलेगा, नौ बज के पंद्रह मिनट पे, वो कहाँ खुलने वाला है, गैप डाउन खुलने वाला है। अब गैप डाउन खुलने वाला है तो यहाँ पे क्या किया जा सकता है, यहाँ पे ये किया जा सकता है, अगर आपको करेंसी का पता है कि ये इसका हायर जोन है, अब ये यहाँ से नीचे की तरफ जाना चाहिए, सो उस कंडीशन में ये यहाँ पर निफ्टी बैंक निफ्टी का ये इसका लोअर जोन होगा, यहाँ से ये ऊपर की तरफ जाना चाहिए। उस कंडीशन में आप यहाँ पे पीई को लाइक पीई को आप सेल कर सकते हो, ठीक। निफ्टी बैंक निफ्टी के फ्यूचर लॉट को आप यहाँ पे बाय कर सकते हो, ठीक। मल्टीपल स्ट्रैटेजीज इंप्लीमेंट कर सकते हो। आप यहाँ पे ऑप्शन बाइंग करना चाहते हो तो भाई यहाँ पे कॉल को बाय कर सकते हो। ये सारी चीज़ें आप इजीली यहाँ पे कर सकते हो इन चीज़ों को देखते हुए। I wish यहाँ छोटी सी वीडियो के अंदर ही छोटा सा कॉन्सेप्ट जो मैं आपको बताना चाहता था वो क्लियर हो गया होगा। किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है तो वो इस नंबर पे मैसेज कर सकता है, nine eight three seven four eight two eight nine zero. Second number है eight zero seven seven five two one zero four three. बाकी किसी को अगर करेंसी मार्केट में कोई इंटरेस्ट है तो वो क्या कर सकता है, इस वेबसाइट पे Explosive Trades डॉट इन यहाँ पे जाके आप रजिस्टर कर सकते हो। काफ़ी सारी चीज़ें मैं यहाँ पे अपडेट करता रहता हूँ, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।